तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अंडर 25,000 के बजट में टोप 3 ऐसे स्मार्टफून बताऊंगा जो की पेसावा सुल फोन्स होंगे एड़ अप्टू नेट्स लेवल अल्टिमेट लेवल के फीचर स्पेक्स देखनों के मिलेंगे जैसे की अल्टिमेट लेवल के 144Hz वाला Super AMOLED डिस्प्ले होगा 4K 60APS पर वीडियो रिकोर्डिंग कर पाऊगे 12GB की RAM, 256GB की स्टोरेज होगी और साथ ही 68W का Super Fast Charger भी होगा एंड एक बहुत ही अच्छा यूजर एक्स्पिरियंस तो देखनों को मिलेगा ही तो एसे फोन्स चाहिए तो मैं बताऊँगा TOP 3 SIE बेस्ट स्मार्टफोन जिने आप अंडर 25,000 के बचट में खरीद पाऊगे तो चलिए बात कर लेते हैं लिस्ट के नमबर 3 के स्मार्टफोन के उपर तो यहाँ पर यह जो फोन है यह Display Designed Performance-wise Ultimate इस फोन के फीचर जानों से पहले मैं आपको बताँ दू जो भी फोन्स मैं बताऊँगा वो Number-wise नहीं है पांचों के नमबर नमबर का वी फोन काफ़ी कमाल का है पहले नमबर का वी फोन काफ़ी कमाल का है यानि कि सवी phones next level कमाल के देखनों को मिलेंगे आप अपने specs, brand and price के according कोई भी phone ले सकते हो So now अब बात कर लेते इस phone के design and build quality से तो यहाँ पर यह phone वेगन लेधर के साथ आता है साथी इसमें एक और variant आता है जो कि वेगन लेधर से नहीं बना है Classback के साथ आता है इसमेली डिस्प्ले देखनों को मिल जाता है जो कि 140 हर्स रेट हाइज स्मूध रिफेस रेट को सपोर्ट करता है साथी गोरिला ग्लास फाइक प्रोटेक्शन 950 निस की पीक ब्राइटनेस लेवल और इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट सेर्सर भी मिल जाता है साथी ये एक 10-bit डिस्प्ले है और 360 हर्स रेट की टर्स मिल जाता है तो ओर ओर डिस्प्ले वाइस वन अब दे बेस्ट स्मार्टफोन है ये अंडर 25,000 के बजट में क्योंकि 3D कोड डिस्प्ले होने की वज़े से कॉंटेंट वोचिंग के लिए काफी कमाल का बन जाएगा ये फोन बात कर लेते हैं केमरा स्की तो यहां पर 3D पर लेर केमरा सेट अप देखनों को मिल जाता है जिसमें में केमरा 108 मेगा पिक्सल का है विट ओए सपोर्ट के साथ साथी 13 मेगा पिक्सल का अल्टा वाइड एंड 2 मेगा पिक्सल का माइक्रो है सेलफी यहां पर 50 मेगा पिक्सल का देखनों को मिल जाता है फ्रंट एंड बेक से 4K 60 APS पर विडियो रिकोर्डिंग एंड फोटोस को खीच पाओगे तो ओररल केमरा काफी अच्छा रहेगा बात कर लेते हैं परफोर्मस की तो यहां पर मिडिया टेक डाइमेंसिटी 8020 का एक 5G लेटेस प्रोसेसर देखनों को मिल जाता है चोकि एक पावरफुल लेटेस प्रोसेसर तो है ही 90 APS पर हाई ग्राफिक सेटिंग पर गेमिंग कर पाओगे साथी इसमें 11 लेयर का लिक्विड कुलिंग सपोर्ट भी देखनों को मिल जाता है यानि कि आप हेवी टू हेवी गेमिंग कर पाओगे बिना लेक और हिटिंग के घंटों तक बाकि यह चिपसेट 6 NMP based है बात कर लेते बैटरी की तो 5000 mAh की बीक बैटरी और 68W का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिल जाता है साथी UFS 3.1 स्टोरे टाइप और LPDDR4X रेम टाइप है बात कर लेते अधर फीचर्स की तो 3.5 mm ओडियो जेक है डियल रेनो सिम काड़ स्लोट है और IP53 रेटिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है साथी इसमें 8GB, 12GB की रेम है और आपको 12GB के रेम के अंदर 9GB की वल्चोल रेम भी मिल जाती है यानि कि टोटल 21GB की रेम है आप टोड़ बॉक्स एंडोर 13 पे आता है बेस्ट ओन XOS 13, 14-5GB का सपोर्ट है धन बात कर लेता है प्राइजिंग की तो 8GB 256GB वाला वेरियंट जो है उसके लिए आपको 23,990 रूपीस देना होगा और इसी के साथ जो डूसरा वेरियंट है 12GB 256GB वाला उसके लिए आपको 24,990 रूपीस देना होगा तो गाइस ओर ओर ओल ये एक ओल्डावन स्मार्टफोन है डेफिनेटली काफी कमाल के फिलेक्सिव लेवल के फीचर और स्पेक्स देखनेंगों मिल जाते हैं तो आप इस बजट में आप डेफिनेटली ले सकते हो ये फोन है गाइस चलिए बात कर लेते हैं अब हमारे लिस्ट के नमबर सेकेंड स्मार्टफोन के ऊपर चोकी आता है गूगल का पिक्सल 6A स्मार्टफोन एंड ये स्मार्टफोन 25,000 के प्राइस में वन अफ दे बेस्ट केमरा स्मार्टफोन है साथ ही आपको जो डिसाइन फीजर्स भी फ्लेक्सिप ग्रेट के दिया गया है डिसाइन एंड बिल क्वाल्टी की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जो डिसाइन है वो अलिमिनियम फ्लेम के साथ आता है साथ ही जो बेक है वो प्लास्टिक का मिलता है और वेट इस फोन का 178 ग्राम से केवल जानि कि ये फोन एक लाइट वेट फोन है डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर 6.14 इंच की FHD+, OLED डिस्प्ले मिलता है बाकि HDR10 प्लास्ट का सपोर्ट मिल जाता है तो डिस्प्ले अच्छा रहेगा बाकि 90 और 120 हस्ट का रिस्प्ले इस प्राइज में होना चाहिए था बाकि 180 हस्ट का टॉस्प्ली ग्रेट है और 900 इंच की पीक ब्रैटेस लेवल भी दिया गया है साथ ही इस फोर में एक हाईलाइटिंग पॉइंट के बारें बताऊं तो यहाँ पर IP67 का रेटिंग सपोर्ट है यानि कि ये फोन डॉस्ट एंड वाटर प्रूफ रहेगा तो इस प्रैस में ये एक अच्छी बात है बाकी केमरे के बारें बात करें तो ड्यूर रियल कैम्रा सेटड़ के साथ आता है जहां पर आपको में केमरा 12.2 Mpx का मिल जाता है विद ओई सेंसर सोपोर्ट के साथ प्लस 12 Mpx का अल्टर वाइड एंड 8 Mpx का सेलफी भी रहेगा और यहाँ पर आप बेक साइड में 4K 60fps पर वीडियो रिकोर्डिंग और फोटोस को खीच पाओगे बाकि इस फोन के केमरे से लो लाइट हो या डेलाइट या फिर कोई भी सिच्वेशन हो आपको काफी कमाल का अच्छे तगड़ी वाली कमाल का फोटोस और वीडियो रिकोर्डिंग निकाल के देता है इस प्राइस रेंज के हिसाब से केमरा परफोर्मस बहुत ही बढ़िया है सो चलिए अब बात कर लेते हैं परफोर्मस के ऊपर तो यहाँ पर गूगल का टेंसर चिपसेट के साथ ही ये फोन आता है चोकि 5NMP based है एंतुदू स्कोर की बात कर दे तो 6,50,000 के करीब निकाल के देता है एंतुदू स्कोर भी दिया गया है सो बैटरी बेकप एवरेज रहेगा बाकी अधर फीचेस के बारे बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 16 5G प्राइटी अप्डेस भी मिल जाएंगे और हाँ गूगल का फोन है तो प्राइवसी एंड सीक्योर्टी में एक काफी कमाल का बात बन जाता है क्योंकि यहाँ पर टाइटन तू चीप दिया गया है साथ ही यहाँ पर in-display fingerprint sensor भी मिल जाते हैं और प्राइसिंग की बात करें तो 6GB 120 HGB के लिए आपको 26,000 देना होगा बट हाँ प्राइस उपर नीचे होता रहता है तो गाइस अगर आपको 25,000 के अंदर यह smartphone मिलता है तो यह phone काफी कमाल का रहेगा camera smartphone है my link description में है देन चलिए अब बात कर लेते हैं अपने number 1 के smartphone के उपर तो इस list के अंदर सबसे newly and latest smartphone है यह जो कि next level premium design, display and camera के साथ आता है and साथी completely all-downer smartphone है यह जो कि yes, यह phone price के हिसाब से value for money smartphone है नाम है दोस्तो OnePlus Nordo CE35 smartphone तो चलिए जान लेते हैं phone के price and build quality के उपर तो यहाँ पर यह जो phone है completely plastic से बना हुआ है and weight की बात करें तो लगभग 184 gram phone का weight है यानि कि light weight phone है बाकि display की बात करें तो यहाँ पर 6.7 inch का FHD+, 10 bit fluid Emily display देखनों को मिलता है जो की 120 Hz refresh rate को support करता है साथी 240 Hz का touch sampling rate है and HDR10 plus का भी support मिल जाता है और आपको इस phone में अच्छी खासी brightness देखनों को मिल जाती है जो की 9.5 inch की peak brightness दिया गया है तो overall display में अच्छा है ये phone बाकि camera के बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पर triple camera setup देखनों को मिलता है जिसमें primary 50 megapixel का Sony IMX 890 के साथ आता है जो की ये एक Sony का latest sensor है साथ ही यहाँ पर OIS का भी support मिल जाता है और आपको बता दू कि ये sensor एक flagship level का है जो की 55,000 के price में मिल जाता है जो की आप जानते ही होगे Nothing phone 2 में मिलता है और OnePlus के 11R में भी यही sensor देखनों को मिलता है तो overall flagship level का sensor है ये बाकि इस phone में जो camera है under 25,000 के price में one of the best camera smartphone है ये बाकि साथ ही में 8HB के ultra wide and 2 megapixel का micro भी है Selfie आप 16MP का देखनों मिल जाता है और आप 4K 30APS पर video recording और photos को खीच पाओगे So overall camera में next level है बेग से आप अच्छा photos और video recording capture कर पाओगे तो चलिए performance के बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पर processor जो मिलता है वो Snapdragon 782G का एक 5G chipset देखनों मिलता है चो की एक new lead chipset है एं तो तो score spoon का 7 lakh के करीब आता है चो की score से आप 60APS पर gaming कर पाओगे high graphics settings पर और यह chipset x6nm पर based है साथ ही UFS 3.1 storage type है जो की latest storage है और यहाँ पर LPDDR4X रेम टाइप भी मिल जाता है normal uses में based रहेगा बाकी gaming भी 60APS पर high graphics पर खेल पाओगे बैटरी की बारे में बात करें तो यहाँ पर 5000mAh की big battery and 80W का fast charging support भी मिल जाता है चो की 0-100% 35 minutes में fully charge कर पाओगे and एक बिन का आपको battery backup अराम से दे देगा तो चलिए बात कर लेता है फोन के other features के बारे में तो यहाँ पर deal stereo speakers मिलते हैं with Dolby Atmos के साथ साथ ही hybrid SIM slot मिल जाता है यानि 2 5G SIM या फिर 1 5G SIM और 1 SD card लगा पाओगे बाकी बता दू कि आपको 3.5mm audio jack नहीं मिलता है क्योंकि जैसा कि आपको पहले ही बताया 20,000 के उपर के phones में अब ये चीज सारे phones में से गयाप कर रहे हैं तो कुछ SI SIM सारे phones में भी रहेगा बाकी out of the box endo 13 पे ये phone आता है और Exynos OS 13 पे based है साथ ही इस phone में 2 साल की major OS updates और 3 years की security updates भी मिल जाते हैं और साथ ही in display fingerprint sensor भी है और IP54 rating भी मिल जाता है यानि कि हलका full का dust और waterproof भी रहेगा साथ ही 85G bands का भी support है तो overall ये phone एक old downer phone है इस price में तो pricing की बात कर लेते हैं तो 8GB 128GB के लिए 26,990 रुपिस देना होगा और आपको 2000 रुपे का instant discount भी मिल जाता है जब आप phone buy करोगे तबी तो 25,000 में ये phone मिल जाएगा and definitely इस price range के अंदर value for money smartphone है साथ ही OnePlus का smartphone है तो क्या ही कहन description में link है जाके check out जरू से करना तो दोस्तों ये थे top 3 best smartphone जिनको आप under 25,000 के budget में खरीद पाओगे and हाँ आपको flexible level के design, performance and features तो देखनों को मिल ही गए होगे बाकी आपको under 30,000 के budget में top 5 best smartphone चाहिए तो इस वीडियो पर क्लिक करो टो 5 best smartphone चाहिए अंडर 20,000 के तो आप इस वीडियो पर क्लिक करो उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को एक लाइक और चेनल को सब्सक्राब जरू से कर लेना मैं मिलता है उसकी नेक्स वीडियो के अंदर तब तक लिए थैंक्स पॉर वाचिंग